पूर्वी लद्दाख में गलवान घाटी में झड़प के एक साल पूरे हो गए, लेकिन चीनी सैनिक वास्तविक नियंत्रण रेखा के पास अब भी डेरा डाले हुए हैं। इस बीच भारत ने लंबी अवधि की सोच के साथ उसका मुकाबला करने के लिए खास तैयारी कर ली है। 15 जून 2020 को पूर्वी लद्दाख की गलवान घाटी में भारत और चीन के बीच खूनी झड़प हुई थी। इस झड़प में 20 सैनिक शहीद हो गए थे। सूत्रों का कहना है कि चाइनीज ऑब्जर्वेशन post पर उस वक्त 10-12 सैनिक थे जिन्हें भारतीय पेट्रोल ने जाने को कहा था। चीनी सेना ने ऐसा करने से मना कर दिया और पेट्रोल अपनी यूनिट को इसकी जानकारी देने वापस आ गया। तब 16 बिहार के कमांडिंग अफसर कर्नल संतोष बाबू समेत 50 भारतीय जवान चीन के सैनिकों को समझाने गए थे कि उन्हें पीछे जाना होगा क्योंकि वो भारत की जमीन पर है। चीन ने सैनिकों से पहले ही हमले की तैयारी कर रखी थी और उन्होंने पहला हमला कर्नल संतोष बाबू और हवलदार पलानी पर किया। संतोष बाबू के शहीद होते ही बिहार रेजिमेंट के जवानों ने अपना आपा खो दिया और संख्या में कम होने के बावजूद भी वो चीन के सैनिकों पर तेजी से हमला करने लगे। ये लड़ाई देर रात तक चली और अगली सुबह जब स्थिति थोड़ी शांत हुई तो चीन के सैनिकों के खुले में पड़े शवों को भारतीय जवानों ने चीन को सौंप दिया।